मक्का की सामायिक देखभाल हमारे किसान भाई कैसे कर सकते हैं?
जी, अभी मक्का जो है करीब 25-30 दिन पहले जून में किसान भाई लगा चुके होंगे, तो अभी पौधा उनका करीब 25 से 25 से 30 दिन का या 40 दिन का हो गया होगा। तो इस समय किसान भाइयों को चाहिए कि सबसे पहले उसमें जो खरपतवार उग गए हैं उसे खरपतवार को निकाल दें और यूरिया की जैसे यूरिया की जो डोज है हमारा 120 किलो प्रति हेक्टेयर और फास्फोरस का एक 60 किलो और पोटास का 40 किलो। इसमें से जब हम लोग मकई लगाते हैं तो नाइट्रोजन की आधी मात्रा दिए रहते हैं लगाते समय, तो उसका जो शेष आधी मात्रा बची हुई है उसे आप अभी उसमें खरपतवार निकालने के बाद डाल सकते हैं। तो इससे पौधा का बढ़वार अच्छा होगा और उसमें मिट्टी भी चढ़ाना है।
बुआई के एक महीने बाद मिट्टी चढ़ाने का कार्य किया जाता है। बीज बोने से पहले किसी फफूंदनाशक दवा जैसे थायरम या एग्रोसेन जीएन दो दशमलव पाँच से तीन ग्राम प्रति किलो बीज के दर से उपचारित करके बोना चाहिए।
बरसात का समय है तो इस समय तना छेदक एक रोग लगता है, जिसमें क्या होता है कि पौधे का जो ऊपर वाला पत्ती है उसमें सफ़ेद रंग का पत्ती सफ़ेद रंग का हो जाता है। तो उसके लिए सबसे बढ़िया दवा है फ्यूराडान। फ्यूराडान जो है दाना के फॉर्म में आता है, तो उसका पाँच से छः दाना आपको मक्का का उसका जो गाभा है बीच में जहाँ से पत्ता निकलता है उसमें डाल देना है। तो डालने से वे कीड़ा मर जाता है और पत्ता और मकई का जो पौधा है उसका बढ़वार बहुत अच्छा होता है और इसमें ये रोग से मुक्त हो जाएगा।
जानकार कहते हैं कि मक्के की खेती के दौरान खाद और उर्वरक की सही विधि अपनाने से मक्का की वृद्धि और उत्पादन दोनों को फायदा होता है। जैसे कि डाली जाने वाली पूरी नाइट्रोजन की मात्रा का तीसरा भाग बुआई के समय, दूसरा भाग लगभग एक माह बाद साइड ड्रेसिंग के रूप में और तीसरा और अंतिम भाग नर पुष्पों के आने से पहले। फास्फोरस और पोटाश दोनों की पूरी मात्रा को बुआई के समय मिट्टी में डालना चाहिए, जिससे ये पौधे के जड़ों से होकर पौधों में पहुँच सके और उनकी वृद्धि में अपना योगदान कर सके।
पौधा में जब ये भूरे रंग का धब्बा बनने लगे तो उस समय हम लोग को डाई इथेन एम फोर्टी फाइव या या इंडोफिल एम एम फोर्टी फाइव या डाइथेन जेड सेवेंटी एट को दवा को दो ग्राम दवा को एक लीटर पानी में 10 से 15 दिन के अंतर पर दो बार छिड़काव करना चाहिए। इससे लीफ ब्लाइट नाम का रोग रोग से छुटकारा मिल जाता है। और दूसरी बात है कि जब हम लोग बीज को लगाते हैं तो लगाते समय ये इसको सीड ट्रीटमेंट करके लगाना चाहिए।